भाग्य लक्ष्मी में हमारी लक्ष्मी ऐसे लगने लगा है कि कहीं ना कहीं अनुपमा की राह पर निकल पड़ेगी। वो क्या है ना कि अपने ससुराल वालों से धोखा खाकर दिल पर जो चोट लगी है ना, अब उसको भुलाने के लिए उसने तय कर दिया है कि अपने पैरों पर खड़े होकर दिखाएगी।
जी सॉरी, मैं लेट हो गई। मैं लक्ष्मी जॉब इंटरव्यू के लिए आई थी।
उधर बैठे बुलाएंगे।
लक्ष्मी बाजवा जी, चाहिए चाहिए आप।
जब एक औरत को धोखा मिलता है तब वो समझ जाती है कि अब आने वाली ज़िंदगी उसके लिए बहुत बड़ी मुश्किलों से भरी होगी। अब लक्ष्मी को देखिए, जिसे उसके अपने पति और परिवार ने ही धोखा दिया। अब वो इस धोखे के सहारे पूरी ज़िंदगी तो नहीं बिता सकती है ना, इसीलिए अब वो अपने पैरों पर खड़ी होगी। ज़रा देखिए, अब वो अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत करेगी और देखिए जिसकी तैयारी उसने कर ली है। वो अब नौकरी की तलाश में है और इंटरव्यू देने भी आई है, जहां पर लग रहा है पहले तो उसका सिलेक्शन होगा नहीं, क्योंकि वो सीधी सादी है, बाकी लड़कियों की तरह इतनी स्मार्ट नहीं है ना। लेकिन कोई नहीं लक्ष्मी, आज आपने अपना पहला कदम बढ़ाया है तो कल आपको इसमें सफलता ज़रूर मिलेगी। अखबार में वॉकिंग इंटरव्यूज के जो इश्तिहार आते हैं ना, उसके सहारे आपको नौकरी ज़रूर मिलेगी। और कोई न कोई तो ज़रूर होगा जो आपको अपने दफ्तर में नौकरी देगा। A B P news report.
A B P news आपको रखे आगे।
देखिए, माँ और बच्चे का रिश्ता ना कमाल का होता है, लेकिन ये बायोलॉजिकल हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। ये रिश्ता ममता पर आधारित होता है। शायद यही बात नुपुर जो है ना वो समझ नहीं पाई, चीकू की मम्मी, जी हाँ। और इसी चक्कर में नुपुर को पड़ गया अपनी सास से जोरदार तमाचा।
पापा, दादी, आंटी, दादी, काकी, काका, सब लोग, सब लोग प्लीज यहाँ पर आइए, आइए ना।
मम्मी ऐसा क्यों बोल रही है, क्यों बोल रही है कि मैं उनकी बेटी नहीं?
किसने ये बात तुम्हारे दिल में भरी है नूपुर?
हीरा माने।
नुपुर को पड़ा है सासू माँ के हाथों जोरदार थप्पड़। अब ये थप्पड़ उसे इसलिए पड़ा है क्योंकि वो कह रही है कि पायल उसकी बेटी नहीं है।
मम्मी कह रही थी मैं नहीं हूँ उनकी पायल, मैं मैं, मैं उनकी पायल नहीं हूँ, मैं मैं मिनी हूँ, ऐसा ऐसा बोल रही थी मम्मी। मम्मी
और ये बात नुपुर से हीरा माँ ने कही है।
आ, कि जिसको अभी तक वो अपनी बेटी समझ रही थी पायल को, वो एक्चुअल में उसकी बेटी नहीं है। अब कौन उसकी बेटी है तो उसे भी पता नहीं चला है, पर चूंकि घर वालों का विश्वास थोड़ा टूट गया है और कोई मुझ पर इतनी आसानी से बिलीव नहीं करेगा।
अभी जो नुपुर अपनी बच्ची को इतना प्यार करती है, वो पायल के जन्मदिन की तैयारी भी कर रही थी। फिर अचानक से उसे ऐसा क्यों लग रहा है कि पायल उसकी बेटी नहीं है?
कुछ प्लानिंग करके वो अपनी बात को रख पाए, वो क्योंकि वो हमेशा रोना धोना मचाती है, पर इस बार वो थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से आ, आ, मतलब इस चीज़ को ले रही है। सब लोगों के दिल को जीतना है और सच भी बताना है, तो इसलिए मैं अभी कुछ छिपा रही हूँ, पर बहुत जल्दी पता चलेगा कि मैं क्या बताना चाहती हूँ।
अब हम आपको बताते हैं कि ऐसा क्यों लग रहा है। दरअसल नुपुर ने चीकू और खुद का डी एन ए टेस्ट करवाया है, जिस टेस्ट में ये बात साबित हो गई है कि नुपुर की बेटी चीकू है, पायल नहीं। अब ये बात जब वो घर वालों को बताएगी तो कोई यकीन नहीं करेगा। हालांकि उसने अभी ये केवल इतना कहा है कि पायल उसकी बेटी नहीं है। नुपुर की इस बात पर उसे चाटा खाना पड़ा, तो सोचिए आगे जब वो इस बात को बढ़ाएगी तब क्या होगा। फिलहाल एक बार फिर से घर वाले नुपुर के खिलाफ हो गए हैं और पायल जो नुपुर के झंझोरने पर सच बोलने ही वाली थी, तो देखिए कैसे नुपुर के पति ने उसे रोक लिया।
सच बताओ कि आपको पायल बनाकर यहाँ पे किसने भेजा है? बताओ मुझे, बताओ, आप पायल नहीं हो, बताओ, सच बताओ, सच बोलो, मुझे पता है पायल नहीं हो, बोलो।
खैर अब सीरियल का आखिरी पड़ाव आ गया है, जहां पर जल्द से जल्द पता चलेगा कि नुपुर ही चीकू की मम्मी है, जो अब दूर नहीं बल्कि उसके पास है। मुंबई से सुरभि रणसिंह के साथ एबीपी न्यूज़ रिपोर्ट।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।
अगर आपको भी इस सर्द मौसम में ठंड बहुत लग रही है तो हो जाइए तैयार, क्योंकि अब आप बेहद हॉट फील करने वाले हैं, क्योंकि ऐसे फूक देने वाली परफॉर्मेंस दी है ना, बिल्कुल आग लगा देने वाली। किसने? निया शर्मा ने। तो चलिए अब जब इतना सिजलिंग हॉट सब कुछ हो गया है तो एक रैपिड फायर राउंड भी हो जाए इनके साथ।
तो मैं तो अब खुद ही ऐसे खुल गई हूँ। क्या नहीं बोला ये पूछो, because I would get to go to Hollywood. जो भी है सब सच ही है।
फूंक ले बलमा रात भर बीड़ी की तरह, कुछ यही कहते हुए निया शर्मा आ गई हैं एक बार फिर एक नए म्यूजिक वीडियो में। एक ढाबे के आइटम गर्ल बनी निया शर्मा के ढेर सारे आशिक इस वीडियो में नजर आ रहे हैं, मगर इतने सारे लोगों के बीच नाचना कोई आसान बात नहीं है, वो भी तब जब कलाकार नॉन डांसर हो।
शुरू में जब एक तो डांस का सेटअप वो प्रॉपर एक ढाबा फील था, there was tyre, there was like hundred men dancing with you, तो वहाँ अनकंफर्टेबल नहीं होता, it's just that थोड़ा सा नर्वस आप हो जाते हो। But I was very thorough with my dancing, I was very thorough with my rehearsals, तो मुझे बहुत थोड़ा वार्म अप लगा क्योंकि शुरू शुरू में नहीं बैठ रहा होता है and the movements is not easy. So आपको लगता है आपको डांस आता है, बट जब वो कैमरा में आप परफॉर्म करते हो तो हाफ ही रह जाते हैं because you are rushing to catch the next step. तो मेरे लिए dance is not my forte, is why I feel very nervous, but uh, the outcome has been beautiful. I have looked nice.
भाई निया ने कोशिश तो बहुत अच्छी की है और इस कोशिश के कारण ही गाना रिलीज होते ही अब तक लाखों लोगों ने इस गाने को देख भी लिया। मगर रंगान के संगीत में निकिता गांधी के गाए गाने पर परफॉर्म करने के लिए आखिर कैसे तैयार हुई निया शर्मा, ये कहानी भी बड़ी इंटरेस्टिंग है।
सबसे ज़्यादा हंसी थी क्योंकि जब मैं वैसे जब भी, भी कोई म्यूजिक वीडियो के लिए सॉन्ग आता है मैं इतना ध्यान नहीं देती, it's more about my dates, more about the money I am charging and this and that. This song came, I was just listening to it and it something came like चढ़ जा मेरे दिल पे सांप सीढ़ी की तरह, मुझे फूक ले बलमा रात भर बीड़ी की तरह। And I couldn't understand if that was a song, and <laughs> I mean, I said, am I going to perform on this? Am I? So I told my mom, she laughed, and I sent it to a few of my friends, they laughed. I said, listen, if this is such a catchy thing already, I think जब ये आएगा, it will be a number. So I think इसके lyrics मेरे लिए बहुत funny थे, तो मेरा ये reaction था, but मुझे पता था ये song would demand like a lot of efforts from you because it was a solo number, it was on you, and Saregama team is, I'm working with them for like for the third time, second time, so they had like immense expectations from me.
चलिए अब इतनी इंटरेस्टिंग बातें चल ही रही हैं तो निया के साथ भी एक इंटरेस्टिंग खेल खेल लेते हैं, रैपिड फायर राउंड। तो चलिए निया बताइए, बड़े मतलब की बात जो आपने किसी को कही हो।
I am mean in general because people have been so mean to me, तो मैं तो अब खुद ही ऐसे खुल गई हूँ, you know. So I mean, I comment a lot about dressings. I I, I don't know.
आपको किसी ने बेमतलब की बात कही है?
हमेशा नंगी ये वो क्या कपड़े पहनती है, what be, I mean क्या नहीं बोला ये पूछो। So it's okay for me now.
अगर आप किसी दिन जगते ही कोई और बन गए तो सबसे पहले क्या करते?
I can't answer this question. I mean, I don't know who else would I wake up as. Angelina Jolie, I mean, I love her. And I would do, do a Tomb Raider kind of a thing.
अगर आप अदृश्य होती तो कौन सी सेलिब्रिटी की जासूसी करती और क्यों?
Priyanka Chopra, to see the level that, you know, someone has touched and what it takes and the kind of hardships you go through, not just to see that uh, uh, sparkly limelight, but what has been behind that success.
अगर किसी सेलिब्रिटी के साथ अपनी जिंदगी की अदला बदली करनी होती तो वो कौन होता?
Has to be Priyanka Chopra <laughs> because I would get to go to Hollywood. <laughs>
अच्छा, अब आखिर में ये बता दीजिए कि आपने कोई अफवाह सुनी है अपने बारे में?
Rumor? No, there, I don't think there have been any rumors about me, honestly. I mean, I've been, जो भी है सब सच ही है.
तो सुना आपने, निया ने तो बहुत अच्छी तरह एसबीएस ओरिजिनल्स के चैलेंज को निभाया। अब जरा इस गाने के सिंगर यानी कि निकिता गांधी से भी मुलाकात कर लेते हैं।
Uh, गाना तो बहुत मज़ेदार है, तड़केदार है और it was super fun singing Rongon's composition. It's such a refreshing thing to hear a item song like this after so long and what a banger way to start twenty twenty-two. मैंने रोंगन को बोला कि तू यार कैसा गाना गवा रहा है मुझसे, मैं तो ऐसे गाने गाती नहीं हूँ कभी। उसने कहा तुमको ही गाना पड़ेगा, तुम्हारी आवाज़ में ही सूट करेगा। तो मैंने कहा ठीक है। So that's how it actually happened.
Nikita को भी हमने एक सिचुएशन दी कि अगर वो राखी सावंत के साथ लिफ्ट में फंस जाती तो कौन सा गाना गाती।
ओ राखी राखी रे राखी राखी <laughs> ऑलरेडी पास है तू, कह ना पाऊं, लिफ्ट की बटन बजाना बाकी, पता नहीं।
निकिता को कभी क्रश था विकी कौशल पर, मगर अब तो उनकी कटरीना से शादी हो गई है, तो अब वो विकी कौशल के लिए कौन सा गाना गाएगी?
Vicky Kaushal, I actually had a crush on him once. Once. And I was like, बेचारा शादी वादी कर ले, अब तो नहीं क्रश कर सकता हम लोग। <laughs> नहीं मैं कटरी कटरी, नहीं मैं कटरी कटरी ना, I don't know. <laughs> No. नहीं मैं कटरी कटरी, नहीं मैं कटरी कटरी, नहीं मैं कटरी कटरी, नहीं रीना हो गई, <laughs> पता नहीं।
तो निया शर्मा और निकिता की ये मस्ती भरी बातें आप सबको जरूर पसंद आई होगी, और हाँ, उनका गाना भी। मुंबई से रुजेला फर्नांडिस के साथ एबीपी न्यूज रिपोर्ट।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।
अच्छा, बड़ा बुरा लगता है ना कि आप सारी मेहनत करें और क्रेडिट कोई और ले जाए। बस कुछ ऐसा ही लग रहा है प्रिया को। बड़े अच्छे लगते हैं कि प्रिया को अब राम जी के बर्थडे की तैयारी की इन्होंने और क्रेडिट लेकर जाएंगी वेदिका। भाई ऐसा कहीं होता है क्या?
ये है मिस्टर राम कपूर की शानदार जन्मदिन वाली पार्टी। जितनी शानदार ये पार्टी है ना, उससे भी कहीं शानदार ये शाम होने वाली है मिस्टर राम कपूर के लिए। अब बर्थडे की पूरी तैयारी तो प्रिया ने की है, लेकिन इस पार्टी में वेदिका पूरा क्रेडिट लेकर जाएगी पार्टी का। खैर, इससे राम को कोई फर्क भी नहीं पड़ता है, क्योंकि राम के दिल में प्रिया के लिए अभी बहुत सारा प्यार जो हो गया है, उसी प्यार में तो आजकल गुम रहते हैं राम कपूर। जन्मदिन के इस मौके पर वो सोच रहा है कि क्यों न प्रिया से अपने दिल की बात कह दे। सपने में ही सही, आज वो प्रिया का हाथ थामे डांस कर रहा है। वैसे आपको बता दें कि ये राम कपूर का सपना है। इससे पहले राम वेदिका के साथ डांस कर रहा था, क्योंकि वेदिका तो जानबूझकर अब राम के करीब जो आना चाहती है। राम और प्रिया के बीच मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा करने वाली कोई और नहीं बल्कि वेदिका ही होगी।
जहां अब ऑडियंस को लगेगा कि राम और प्रिया एक दूसरे के करीब आ रही हैं, उसी वक्त दर्शक को एक बड़ा सा झटका भी मिलेगा। राम अपनी ये बर्थडे पार्टी कभी नहीं भूल पाएगा, ऐसा लग रहा है इस सिचुएशन को देखकर। A B P news report.
A B P news आपको रखे आगे।
भाई सीरियल कुमकुम भाग्य में रिया की परेशानियां कम थी कि अब उनके घर में रेड पड़ गई है। जी हाँ, इनकम टैक्स की रेड। और न जाने क्यों हमें ऐसा लग रहा है कि इसके पीछे भी ना बस ये प्राची का ही हाथ होगा।
वो जानती है कि जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली को टेढ़ी कर लेना ही सही होता है, और फिर उसने किया भी कुछ ऐसा ही। जरा देखिए प्राची और उसकी सहेली को जो आई हैं आज यहाँ पर अपना भेस बदलकर वो कागजात चुराने के लिए जिस पर धोखे से रिया ने प्राची की साइन ले ली थी। अरे बाबा, वही तलाक के कागजात जो रिया ने अपनी तिजोरी में छुपा रखे हैं। अमीर घर वाले रेड पड़ने से बहुत डरते हैं। फिर क्या, प्राची ने कुछ ऐसा ही दिमाग लगाया और बनकर आ गई इनकम टैक्स ऑफिसर और ये कहा कि हम तुम्हारे घर पर रेड डालने आए हैं।
अब इनकम टैक्स ऑफिसर से भला कौन बहस करे, जैसा जैसा उसने कहा वैसे वैसे घर वालों ने कर दिया। और अब हम जानते हैं कि प्राची बहू रानी को यहाँ पर कामयाबी मिलेगी। हाँ, थोड़ी सी अड़चने ज़रूर आएंगी, लेकिन वो अपने मिशन में कामयाब तो होगी। फिलहाल आपको प्राची और उसकी बहन को यूं सरदार जी के गेटअप में देखकर खूब मज़ा आएगा, जैसा कि इन्हें आया है। A B P news report.
A B P news आपको रखे आगे।
जानना चाहते हैं टीवी की दुनिया का ताजा हाल तो जरा देखिए एक नजर।
फिर मौकाए वारदात पर देखिए, पुलिस तो नहीं पहुंच पाई, लेकिन पंड्यास ब्रदर एकदम टाइम रहते पहुंच गए। अब बात धरा भाभी की है। धरा भाभी के साथ अनीता ने खेल खेला है, जिसमें उसने रावी का भी इस्तेमाल किया है।
इसकी खबर शिवा और क्रिश को चल गई है, तभी तो अस्पताल में उन्होंने बुआ जी के गुंडे को एक कुछ इस कदर धो डाला कि ये गुंडे भी याद रखेंगे।
ये मार धाड़ इसलिए हो रही है क्योंकि इन्होंने ना आ, क्या बोलते हैं, गुंडे ले रखे आए थे, गुंडे है वो वार्ड जो भी है ये आ, हाँ जो भी है ये गुंडे आ, उनके मतलब चेहरा बना के आए हुए हैं और वो गुंडे, तो उन गुंडों से हम लड़ रहे हैं क्योंकि वो हमें ओटी से ओटी में जाने से रोक रहे हैं, इसलिए हम सारी की सारी मार धाड़ कर रहे हैं।
What what boys?
बड़ा मज़ा आ रहा भाई साहब।
अब गौतम भी पहुंचा है तो गौतम को लग रहा है कि आखिर ये दोनों अस्पताल में मारा पीटी क्यों कर रही हैं, जो गौतम को गलत लगा और उसने क्रिश को थप्पड़ भी लगाया।
देखिए, अभी तो फ़िलहाल ये है कि गौतम और धरा के लिए बहुत बड़ा ये था कि आज आई वी एफ साइकिल होनी थी धरा की, वो तो इस आग की वजह से और कामिनी और जनार्दन के प्लान की वजह से अभी तो फेल हो गई है।
लेकिन वो ये नहीं जानता है कि यहाँ पर अनीता ने चाल चली है। धरा ने इसी अस्पताल में अपना आई वी एफ करवाया है और अब अनीता धरा और गौतम के आई वी एफ को खुद की कोख में डालेगी। इतना बड़ा खेल वो रच रही थी, लेकिन अब लगता है उसके खेल पर पानी फिर जाएगा। मुंबई से सुरभि रणसिंह के साथ A B P news report.
A B P news आपको रखे आगे।
सीरियल तेरे बिन जिया जाए ना, लीजिए एक बार फिर से देवराज को हल्दी लग रही है। भैया फिर से हल्दी सेरेमनी, अब क्या तीसरी बार शादी करेंगे? पहले माया, फिर कृषा और अब अब कौन है?
प्यार कृषा को भी है, प्यार देवराज को भी है, फिर ये दोनों क्यों चुपचाप से अपनी आंखों ही आंखों में एक दूसरे से प्यार की भाषा में बात कर रहे हैं। अब कृषा के लिए तो मौका भी है और दस्तूर भी, तो आज उसे अपने दिल की बात कह देना चाहिए देवराज को। क्या पता उसके दिल का हाल जानकर वो खुद भी अपने दिल का हाल बयां कर दे। अब देवराज को हल्दी लगते देख आपको लग रहा होगा कि कहीं ये तीसरी शादी तो नहीं हो रही है। अब आपको बता दें ऐसी कोई बात नहीं है। दरअसल आज तिथि के हिसाब से देवराज का जन्मदिन है और जन्मदिन के मौके पर उपटन लगाने का रिवाज होता है, ऐसा कहा जा रहा है। और सबसे पहले उपटन पति को पत्नी लगाएगी। अब थोड़ा सा माहौल तो बना था और देवराज भी समझ रहा था कि कृषा कुछ कहना चाहती है, लेकिन कहते हैं ना, ये बात तो वही हो गई, पहले तुम पहले तुम के चक्कर में बीच में कोई आ गई और देवराज ने कृषा का हाथ थामा और वहां से निकल गया।
हाँ, वो तो दोनों का अ, दोनों के पास अपने अपने रीजंस हैं, क्योंकि मिसअंडरस्टैंडिंग्स इतनी है, क्योंकि हम लोग ने कम्युनिकेशन नहीं किया है, we haven't communicated, तो दोनों के बीच में बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स है। दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं लेकिन ज़ुबान पे नहीं आ पा रहा है। सो कृषा का ये है कि वो घर छोड़ के जा रही है और देवराज कृषा को माया बनाना चाहता है, तो दोनों के बीच में बहुत सारी इसी मिसअंडरस्टैंडिंग्स है।
अब इस उपटन कार्यक्रम के बाद पार्टी होगी और उस पार्टी में ज़रूर वही परफ्यूम लगाकर आएगा देवराज जो उसे कृषा ने दिया है, और इस तरीके से वो अपने दिल का हाल कृषा को बयां करेगा। मुंबई से मेघा थदानी के साथ A B P news report.
A B P news आपको रखे आगे।
लाइफ में आपका लक्ष्य क्या है ये डिसाइड करना बहुत ज़रूरी है और फिर एकदम उस लक्ष्य के लिए आगे बढ़ते चले जाइए विदाउट गेटिंग डाइवर्टेड। बस यही बात जो है कहीं ना कहीं परागी के घर वाले भी उसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ऑफ कोर्स समझाने का तरीका जो है ना वो थोड़ा गड़बड़ है। इस मोड़ पर आते ही एक तरफ तो हमारी परागी जो है वो यू पी एस सी की तैयारी कर रही हैं, छोटा मोटा एग्जाम नहीं होता, लेकिन दिल की कहानियों का क्या करे। अब दोनों संजय और परागी साथ में सेल्फ स्टडी करने के लिए बैठे, लेकिन यहाँ पर तो पढ़ाई प्यार की शुरू हो गई।
ही किताबों के बीच जब प्यार की पढ़ाई होगी तो भाई मम्मी के हाथों से थप्पड़ तो पड़ेगा ही। अब संजय और परागी के साथ कुछ ऐसा ही हुआ। इन दोनों के एग्जाम्स आने वाले हैं तो भाई दोनों ने सोचा कि क्यों ना मिलकर पढ़ाई की जाए। किताबों के बीच ये पढ़ाई में गुम होने ही वाले थे कि इनकी नजरें मिली और ये दोनों प्यार में गुम हो गए। ऐसा इनके घर वालों को लगा। हे बुआ जी ने ये नज़ारा देखा और उसके बाद देखिए कितना तमाशा हुआ। इस तमाशे में बेचारी परागी को जोर से थप्पड़ भी खाना पड़ा।
बुआ जी ने देख लिया है और अब एक बहुत बड़ा मचांड होने वाला है, बहुत बड़ी टेंशन होने वाली है, ये दोनों को पता चल गया है। And it was very unfortunate. बुआ जी को गलतफहमी हो जाती है, उन्हें कुछ और लगता है जबकि हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, but she is not listening to us.
हालांकि संजय और परागी ने अपनी तरफ से पूरी सफाई दी कि हम तो केवल पढ़ाई कर रहे थे और पढ़ाई करने के बीच अगर थोड़ा सा प्यार हो भी गया तो कौन सा बड़ा पहाड़ टूट गया। वैसे भी अब संजय और परागी की शादी होने वाली है। खैर घर वाले अब नहीं समझेंगे, इनके एग्जाम्स आने को है और एग्ज़ाम देने के लिए ये दोनों निकले ही थे कि देखिए कैसे एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया परागी का।
जहां पर संजय को बचाने के चक्कर में परागी को चोट लग गई।
प्यार के लिए अपनी जान जोखिम में डाल के परागी ने अपने प्यार को ऐसा धक्का मारा सामने ताकि वो बच जाए और अनफॉर्चुनेटली परागी को बाइक हिट कर देती है। तो वही है, ये एक्सीडेंट हुआ है, एग्ज़ाम देने जा रहे हैं दोनों और ये एक्सीडेंट हो जाता है। तो वही है कि दोनों एग्ज़ाम दे पाएंगे नहीं दे पाएंगे, क्या होगा।
और अब संजय सीधा अस्पताल जाएगा। तो भाई अब क्या ये दोनों अपने एग्जाम्स नहीं दे पाएंगे या फिर इसी हालत में परागी जाएगी अपना एग्जाम देने के लिए? मुंबई से सुरभि रणसिंह के साथ A B P news report.
A B P news आपको रखे आगे।